सार, क्या हो गया? जिनको औरेस्ट किया था हुआ आप बाहर क्यों नाच रहे हैं? किसने छोड़ा उनको बाहर? एक दिन भी नहीं हुआ? एक दिन? आदा दिन भी नहीं हुआ सार, यह यहां आए और पलत चपकते ही चले गए, यह गुरू का अदमी है सार, हम इन्हें अंदर कैसे रख सकता है सार? मैं हूँ स्टेशन का हायर ओफिसर, उसको छोड़ने दे पहले मेरे को बताए क्यों नहीं? यहां आपसे उपर भी ऑफिसर है सार, उनके आदर मानने का लवा कोई रास्ता नहीं, जैसे आप यह सब नहीं जानते हैं, जब डॉक्कर पुलिस बन जाये तो यह ही होता है लाटी लेगा दू सार सार, आप गुरू के आदमियों को नहीं जानते हैं, वो खतरनाक हैं अब ले क्या बोलना सार, मेरी बात सुनिये सार, अगर वो आगे ना पुलिस सेशन लेगा न हब, यह सब जाने दो सार माला और फूल, यह तेरी बीवी है क्या? यह हत्यारों की पूजा के लिए था यह लाटियाँ हमें दे गई है पूजा में रखने के लिए नहीं, इससे पूजा करने के लिए अब देख, मैं कर क्या तो सार, मेरी बात सुनिये सार मै आपके भले के लिए कह रहा है अब मुझे क्यों मार रहे हैं सर तू भी तो आना गुरू का चंचा अगर एक साथ 40 का पूतर घूम रहे हैं उसमें से अगर एक को हम मार दें तो कितने बचेंग हैं एटी नहीं सर क्या श्री निवासन बच्पन से कहानिया सुन रहे हो फिर भी गलत जवाब देते हो सभी उड़ जाएंगे यहां से यही जवाब है सब्सक्राइब देखिए उसने आते मुझे कितनी बुरी तरह बिटाएं सर तुम कौन हो अपॉइंटमेंट लेटर किस ने दिया तुम्हारे पास पिस्तोल ले तो गोली चलाओगे पलीस वाले को छूले की हिम्मत कैसे हुई रासकल सरकार आपको सैलरी देती है लोगों की सेवा करने के लिए गुरू के कच्छे दोने को नहीं टेपल पर तीन शेर रखके कुटों जैसा वेवार करते हुए शरम नहीं आती आप जैसे लोग ही ऐसे बेहुदा काम बेश शरम होकर करते हैं श्रीश वासन वो फैक्स दो मुझे तुम्हें सस्पेंड कर दिया है आपके बेनामी आकाउंड बेनामी पैसे सारी इंफोमेशन है इसके अंदर यहाँ पर जॉइन होने से पहले आपने अपने सीनियर जुनियर सब के खिलाब एक्शन लिया है तब जाके कुर्नूल में आये हो आप बाल्टी में पानी भरना है तो पहले उसके छेद बन करने होते हैं और अगर गुंडों को कंट्रोल करना है तो तुम जैसों को यहां से हटाना पड़ता है सल्यूट करने वाले हाथ हमेशा उपर होने चाहिए क्राइम कंट्रोल में होना चाहिए अपराद करने वाला सलाखों के पीछे होना चाहिए चाहे वो कुंडा हो या पुलेस फगण के जेल में डाल दो